गुड इवनिंग, स्वागत है आपका हमारे चैनल NIRALA ACADEMY में। आज मैं बताने जा रहा हूं कि सांप काटने पर क्या करें और क्या नहीं करें। जी हाँ, सांप के काटने पर कौन सी वो दस उपाय करें जिससे हम बच सकते हैं और कौन सा उपाय नहीं करें। जैसे कि हिंदू धर्म में सांप को देवता का दर्जा दिया गया है और नाग पंचमी को नाग पूजन का भी विशेष पर्व भी माना जाता है। परंतु यह भी पूर्णतः सत्य है कि सांप या नाग धरती पर सबसे विषैले जंतुओं में से एक है, जिसे काटने पर पीड़ित व्यक्ति की मृत्यु होनी भी संभव है। सांप के काटने की स्थिति में कई बार यह पता नहीं होता है कि क्या किया जाए और क्या नहीं। ऐसे में एक छोटी सी गलती भी पीड़ित व्यक्ति को मौत के मुंह में ले जा सकती है। आइए जानते हैं कि सांप के काटने पर क्या करें। सबसे पहले किसी व्यक्ति को सांप काटने पर सबसे पहले उसे सीधा लेटा दें और बिना विलंब किए जल्द से जल्द अस्पताल ले जाने का प्रयास करें। दूसरी बात, सांप को अच्छी तरह देखने और पहचानने की कोशिश करें ताकि सांप का हुलिया बताने से चिकित्सक को इलाज करने में आसानी हो। तीसरी सबसे प्रमुख बात, मरीज को शांत रखने की कोशिश करें। मरीज जितना उत्तेजित रहेगा उसका रक्तचाप भी उसी तेज़ी से बढ़ेगा। चौथी प्रमुख बात, पीड़ित व्यक्ति के शरीर पर से सारी चीज़ें जैसे घड़ी, कड़ा, कंगन, अंगूठी, पायल, चेन, जूते, चप्पल आदि सभी चीज़ें उतार लें। पांचवी चीज़, व्यक्ति को बेहोश नहीं होने दें। अगर वो बेहोशी की हालत में हो तो उसकी सांसों पर ध्यान दें और गर्माहट प्रदान करने का पूरा प्रयास करें। सिक्स नंबर, पीड़ित को सीधा ही लेटा कर रखें, अन्यथा शरीर में हलचल होने से जहर फैल सकता है। सातवीं, यदि हाथ में सांप ने काटा है तो उसे नीचे की ओर लटका कर रखें ताकि जहर दिल तक पहुंचने में वक्त लग सके। यदि पैर में काटा है तो पलंग पर उसे इस तरह लिटा दें ताकि मरीज के पैर नीचे लटके रहें। उसके स्थान को पोटेशियम परमैंगनेट या लाल दवा के पानी अथवा साबुन से धोना चाहिए। नौ नंबर, सर्पदंश के स्थान से दो इंच ऊपर कपड़े की पट्टी अथवा रस्सी कसकर बांध दें। पट्टी लगभग एक इंच चौड़ी होनी चाहिए। साथ ही दंश के 20 मिनट के अंदर बांधी जानी चाहिए। आखिरी, पट्टी इतनी टाइट भी नहीं बांधनी चाहिए जिससे खून का प्रवाह पूरी तरह बंद हो जाए। जिससे ज़्यादा क्षेत्र में पट्टियाँ बांधेंगे उतना फ़ायदा होगा। दिल तक जहर न पहुंचे इसके लिए धड़ को भी पट्टियों से लपेटा जा सकता है।
उसके बाद बता रहा हूँ, अगर किसी व्यक्ति को सांप काट ले तो क्या नहीं करें। जी हाँ, क्या नहीं करें। सबसे पहले बर्फ़ अथवा अन्य गर्म पदार्थ का इस्तेमाल काटे हुए स्थान पर बिल्कुल नहीं करें। दूसरी चीज़, अप्रशिक्षित व्यक्ति द्वारा रक्त स्राव को रोकने रक्त बंद की पट्टी ना बंधवाएं। संबंधित अंग में रक्त संचरण पूरी तरह से रुक सकता है। इस स्थिति में संबंधित अंग की क्षति हो सकती है। तीसरी चीज़, काटे हुए स्थान पर चीरा ना लगाएं। प्रभावित व्यक्ति को चलने से रोकें। जी हाँ, प्रभावित व्यक्ति को चलने से रोकें। शराब सेवन, नींद आने की कोई दवा नहीं दें और तांत्रिक आदि के झांसे में नहीं आए। जी बिल्कुल, इस बात को याद रखिए कि किसी भी तांत्रिक आदि के झांसे में नहीं आए। अगर आपको यह मेरा वीडियो उपयोगी लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching my YouTube channel NIRALA ACADEMY.